आपकी लाइफ में जो भी manifest होता है या जो भी manifest नहीं होता, उसका कारण सिर्फ और सिर्फ vibration होती है। आप क्या करते हो, क्या नहीं करते, क्या एक्शन लेते हो, कैसे एक्शन लेते हो, एक्शन लेते हो या नहीं लेते हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क सिर्फ इस बात से पड़ता है कि आप किस vibration में हो। आप जिस vibration में हो वो चीज़ आपकी लाइफ में manifest होनी ही होनी है, भले ही वो चीज़ आपको चाहिए या वो चीज़ आपको नहीं चाहिए। अब vibration क्या है? दुनिया की हर एक चीज़ एक vibration है। चाहे आप अपने आप को देखो, अपने अराउंड किसी लोग को देखो, किसी चीज़ को देखो, किसी भी चीज़ को, दुनिया की हर एक चीज़ एक vibration है और law of attraction दुनिया की हर एक vibration को आपके थ्रू अट्रैक्ट कर सकता है। या बेसिकली सिंपल शब्दों में समझो तो दुनिया की ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो law of attraction के कंट्रोल में नहीं है। तो कई बार क्वेश्चन फिर आ जाता है कि हमारी मैनिफेस्टेशन क्यों नहीं हो रही। मैनिफेस्टेशन तो देखोगे हमेशा ही होती है, या तो आप उसे अपनी लाइफ की रियलिटी में manifest कर लेते हो, या तो उस चीज़ का या उस इंसान का आपसे दूर जाना manifest कर लेते हो। और ऐसा इसीलिए नहीं होता कि आप बुरे हो या फिर आपका कर्मा खराब है या आप में वो काबिलियत नहीं है जो किसी और में है, या आप उतने वर्दी नहीं हो जितना कोई और है। और ऐसे जितने भी रीजंस आपके माइंड में आते हैं, चाहे वो रीज़न जो भी हो, रीज़न एक रीज़न ही होता है। आप कोई चीज़ अपनी लाइफ में चाह रहे हो और वो चीज़ आपकी लाइफ में नहीं है, उसका रीज़न सिर्फ और सिर्फ एक है कि आप एक ऐसी vibration में हो जो आपके डिज़ायर से अपोजिट है, सिंपल। इसके अलावा कोई दूसरा रीज़न नहीं है। और इसी में देखोगे तो अलाइनमेंट और रेजिस्टेंस की बात आती है कि जब आप आपकी vibration को देखते हो और आपकी vibration, करंट vibration आपकी डिज़ायर की vibration से अलग है, तो आप रेजिस्टेंस में हो। अगर आपकी vibration और आपकी डिज़ायर की vibration सेम है तो आप अलाइनमेंट में हो। अब इन दोनों के बीच का डिफ्रेंशिएट आप कैसे करोगे? क्योंकि ज़रूरी तो नहीं कि अगर आप रेजिस्टेंस क्रिएट कर रहे हो मतलब आप नेगेटिव इंसान हो। रेजिस्टेंस का बेसिक मतलब यही होता है कि आपकी डिज़ायर कुछ और है, आप सोच कुछ उसके बारे में और ही रहे हो। अब इसको मैं आपको कुछ एग्जांपल्स के साथ बताता हूँ ताकि आप इसको और बेटर समझ पाओ। जैसे आपकी डिज़ायर है कि आप गवर्नमेंट जॉब manifest करना चाहते हो, अगर आपका सेंटेंस ये है कि मुझे गवर्नमेंट जॉब manifest करनी है, आप vibrational alignment में हो। लेकिन जब आप बोलते हो कि मेरे पास गवर्नमेंट जॉब नहीं है, आप तब रेजिस्टेंस में हो। मुझे कैसे भी करके गवर्नमेंट जॉब को हासिल कर लेना है, ये बोलते हो तो आप अलाइनमेंट में हो। मैंने इतने सारे ट्राई कर लिए हैं, अभी तक मेरा नहीं हुआ है, आप रेजिस्टेंस में हो इस जगह पे। ये जितने थॉट्स मैंने बोले, ये सारे सेंटेंसेस सभी एक vibration ही है। अब दोनों में से आप देखोगे जो भी आप सेंटेंस बोलो वो या तो vibrational alignment है या रेजिस्टेंस है। आप किसके बारे में ज़्यादा बात करते हो वो आपके लाइफ की स्टोरी कहलाती है। यानी आप जिस बारे में ज़्यादा बात करते हो, जिस vibration पे आप ज़्यादा फोकस्ड हो, वो आप अपनी लाइफ में manifest करोगे, आप चाहो या ना चाहो। और आप रेजिस्टेंस वाली vibration में रह करके अलाइनमेंट वाली चीज़ को manifest नहीं कर सकते। या अगर आपके सेंटेंस इस तरह के हैं, मुझे गवर्नमेंट जॉब manifest करनी है लेकिन मुझसे पढ़ाई नहीं हो रही, मेरा सिलेबस कंप्लीट नहीं हो रहा, मैं पढ़ने बैठता हूँ तो मुझे नींद आ जाती है, मैं पढ़ने बैठता हूँ तो मुझे समझ नहीं आता, मैं पढ़ता हूँ तो मैं भूल जाता हूँ, मैं एग्ज़ाम में भूल जाता हूँ, भले ही मुझे सब कुछ याद रहे एग्ज़ाम में नहीं दे पाता हूँ।
या एग्जाम्स में मैं कॉन्फिडेंट नहीं रह पाता, किसी और पर्सन का हो गया, वो तो पढ़ता भी नहीं है, वो तो डिज़र्व भी नहीं करता, उसका कैसे हो गया, उसने पक्का किसी को पैसे दिए होंगे, उसने पक्का कोई ना कोई गलत तरीका यूज़ किया होगा इस जॉब को हासिल करने के लिए। अब ये जितने सेंटेंसेस मैंने बोले ना, आप समझ लो कि सारे सेंटेंस ये वाले जो है ये रेजिस्टेंस है। अब इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी ये रियलिटी का सच इस वक्त है या नहीं है। अगर आप इस तरीके के सेंटेंस यूज़ कर रहे हो तो ऑब्वियसली कहीं ना कहीं ये सच है, लेकिन अगर नहीं भी है तो आने वाले टाइम में यही सच हो जाएगा, क्योंकि आप फोकस्ड हो उस जगह पे, इसलिए नहीं कि वो सच है। क्योंकि जैसा अब्राहम कहती है, you create your own reality, आप अपनी रियलिटी को खुद क्रिएट करते हो। और इस तरह के जो सेंटेंसेस होते हैं ये आपको वाइब्रेशनली रेजिस्टेंस में रखते हैं, और इस रेजिस्टेंस की वजह से, इस वाइब्रेशन की वजह से आप अपनी लाइफ में वो manifest करते हो जो आप नहीं चाहते हो। क्योंकि जब आप बोलते हो मेरा सिलेबस नहीं कंप्लीट हो रहा है, तो आपका मन भी नहीं करेगा पढ़ने का। जब आप बोलोगे मेरा मन नहीं करता है पढ़ने का, तो ऑब्वियसली है मन नहीं करेगा। अब उस जगह पर अगर आप ये बोलोगे कि मैं पढ़ने बैठता हूँ तो मुझे नींद आ जाती है, तो ऑब्वियसली आपको नींद आएगी। और इस जगह पे बोलोगे कि सिलेबस बहुत आगे निकल चुका है या टाइम बहुत कम बचा है, मुझसे पढ़ा नहीं जाएगा, तो आप ऑब्वियसली नहीं पढ़ पाओगे। और इस जगह पे मोस्टली लोग अपने आप को एक्शन ओरिएंटेड करने की कोशिश करते हैं कि हम कैसे भी करके पढ़ाई कर ले। जब तक आपका माइंड एक स्ट्रेट जगह पे नहीं जा रहा है, एक न्यू वाइब्रेशन में नहीं जा रहा है, तब तक आप पढ़ भी नहीं सकते, चाहे आप जितने भी अच्छे स्टूडेंट क्यों ना हो। अगर आप मन बना लो कि मुझे पढ़ना है, लेकिन आपके मन में यही है कि कुछ ना कुछ हो जाएगा जिसकी वजह से मेरी पढ़ाई रुकेगी ही रुकेगी, तो किसी तरीके से आप चाहो तो चलो ठीक है मैं पढ़ लूँगा बैठ करके, यहाँ से उठूँगा नहीं, लेकिन घर से ही कोई आवाज़ लगा देगा, कोई इंपॉर्टेंट चीज़ का काम आ जाएगा, या कोई आपको मन ही नहीं करेगा, तो इस तरीके से सिचुएशन देखोगे चेंज होनी स्टार्ट हो जाएगी, अब वापस से रेजिस्ट करने लगोगे, आप पढ़ ही नहीं पाओगे। तो इसीलिए स्टार्टिंग में मैंने कहा कि आपका एक्शन आपकी लाइफ में क्रिएशन नहीं करता है, एक्शन बहुत कम क्रिएशन करता है, वाइब्रेशन ही सारा क्रिएशन करती है। बिना वाइब्रेशन के आप एक्शन ले नहीं सकते। अब इस जगह पर आप रेजिस्टेंस वाली जितने मैंने सेंटेंसेस बताए, इसको बोलते हुए आप हमेशा बुरा फील करोगे, क्योंकि ये चीज़ आप अपनी लाइफ में नहीं चाहते हो। और हमेशा हर सब्जेक्ट के दो सब्जेक्ट होते हैं, एक जो आप चाहते हो, एक जो आप नहीं चाहते हो। जैसे गवर्नमेंट जॉब है, मुझे गवर्नमेंट जॉब चाहिए, ये आप चाहते हो, मैं बिना गवर्नमेंट जॉब के नहीं रह सकता, ये आप नहीं चाहते हो। मुझे गवर्नमेंट जॉब चाहिए, ये आपकी डिज़ायर है। मुझे कोई और जॉब नहीं करनी, ये आपकी डिज़ायर नहीं है। यानी बेसिकली आपको गवर्नमेंट जॉब ही करनी है, उसके दूसरे वाला साइड आपको नहीं चाहिए। लेकिन फोकस कहाँ है, मुझसे पढ़ाई नहीं हो रही, मेरा सिलेबस नहीं कंप्लीट हो रहा, टाइम बीतता जा रहा है। फिर कुंडली देख रहे हैं कि मेरी कुंडली में योग ही नहीं है गवर्नमेंट जॉब का। उसके बाद टैरो रीडिंग भी देख रहे हैं कि टैरो रीडिंग भी कह रही है कि मेरी किस्मत में या मेरे कार्ड्स में ये नहीं आ रहा कि मेरे पास गवर्नमेंट जॉब होगी, मतलब मेरे पास नहीं होगी। तो यहाँ से आप ऐसे रेजिस्ट करते हो और सबसे ज़्यादा यहाँ से एक लेवल आप और उठ जाते हो जब आते हो कि कर्मा है शायद कुछ, कि पिछले जन्म का कुछ कर्मा है या इस जन्म का कुछ कर्मा है जो मुझे ही जॉब नहीं मिल रही, बाकी लोगों को मिलती जा रही है।
एक बार अपनी वाइब्रेशन को चेंज करके देखो, आपका कर्मा कैसे ख़त्म हो जाएगा, आपको समझ में भी नहीं आएगा। यानी अगर मैं अपनी लाइफ में देखता हूँ ना, तो जब से मैं जगन्नाथ जी से जुड़ा हूँ तो दुनिया की कोई चीज़ नहीं है जो मुझे लगता है कि मेरे लिए पॉसिबल ना हो। क्योंकि एक बार ऐसा हो जाता है कि जगन्नाथ जी अब जब मेरे साथ है ना, तो मुझे दुनिया की किसी भी चीज़ से घबराने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ वो देख लेंगे। मेरी वाइब्रेशन का अलाइनमेंट सिर्फ और सिर्फ उनके साथ होना चाहिए, जस्ट उनके अराउंड होना चाहिए। और सबसे अमेजिंग बात मुझे जगन्नाथ जी की ये लगती है कि जब मैं उनको शुरू शुरू में जाना था तो उनके नाम का इंग्लिश मीनिंग मुझे पता चला था। जगन्नाथ जी के इंग्लिश मीनिंग, यानी जगन्नाथ जी का जो नाम है जगन्नाथ, उनका इंग्लिश मीनिंग होता है लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स. और जब मैंने अपना चैनल बनाया था तो चैनल का नाम रखा था Gagan universe. तो मैं हूँ Gagan universe और जगन्नाथ जी है लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स, यानी lord of the Gagan universe, यानी मेरे इष्ट। अब ऐसी देखोगे ना तो माइंड ब्लोइंग जो प्लानिंग होती है वो भगवान ही कर पाते हैं। क्योंकि मेरी स्पिरिचुअल जर्नी बहुत ज़्यादा डिफरेंट रही है। लाइफ में सबसे पहले मैंने गुरु नानक देव जी के बारे में पढ़ा था और उनके बारे में जब पढ़ा था तो उनकी टीचिंग्स में तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा कॉमन है वो ये है कि वो हमेशा अंधविश्वास को मानने से मना करते थे। अब उनको भी मैंने पढ़ा, उनके बाद फिर मैंने बाइबल भी पढ़ी, बाइबल पढ़ने के बाद फिर मैंने श्रीमद् भगवद गीता पढ़ी। तो इतना कुछ पढ़ने के बाद ना मेरा माइंड कंफ्यूज हो गया था कि क्या सही है क्या सही नहीं है, क्या चूज़ करूँ। अब क्योंकि मेरी जर्नी को मैंने हमेशा अपने तरीके का रखा है, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता शुरू से कि दुनिया क्या सोचती है, वो उनका पर्सनल चॉइस है। मेरे लिए हमेशा ये हो जाता है मैं अपने धर्म में कभी बंध के नहीं रहूँगा, मैं हमेशा अपने आप को ओपन रखूँगा, सभी धर्मों के बारे में जानूंगा, सभी का आदर करूँगा, चाहे किसी को अच्छा लगे चाहे किसी को बुरा लगे। खैर इस बात से निकलते हैं, आगे आते हैं। फिर इस जगह पे जब मैं कंफ्यूज होने लगा था बहुत ज़्यादा, फिर एट the end आती है हमारी लाइफ में, मेरी लाइफ में अब्राहम। अब अब्राहम को मैं एज अ टीचर ही नहीं, एज अ भगवान ही ट्रीट करता हूँ, क्योंकि अब्राहम को देखोगे तो वो टीचिंग्स ही ऐसी, वो इनर बीइंग की टीचिंग्स है, अब्राहम कोई इंसान नहीं है। तो मैं ये मानता हूँ कि जगन्नाथ जी ने इसी तरीके से मेरी लाइफ में law of attraction को इंट्रोड्यूस करना था, यही करेक्ट वे था और यही तरीके से वो मेरी लाइफ में से या मेरे माइंड में से जितने डाउट्स थे वो सभी निकाल सकते थे। पहले मैं कर्मा से बहुत ज़्यादा डरता था, लेकिन जब से अब्राहम मेरे लाइफ में आई, कर्मा को मैंने एक बार में अपनी लाइफ में से बाहर निकाल दिया कि दुनिया चाहे बिलीव करे या ना करे, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मेरे लिए ये चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती। क्यों? क्योंकि जब मैं अब्राहम को पढ़ते पढ़ते आगे बढ़ने लगा अपनी स्पिरिचुअल जर्नी में, तो सीधा कनेक्शन हुआ मेरे जगन्नाथ जी के साथ। अब जगन्नाथ जी जब मेरे साथ है तो मुझे कर्मा से भी डरने की ज़रूरत नहीं है। और ऐसा क्यों है? अब जब आप जगन्नाथ जी से या अपने कभी भगवान से जुड़ोगे, जेन्युइनली जुड़ोगे, तो आप इस बात को खुद ही समझ जाओगे कि जब आपका पावर, यानी जब आपका कनेक्शन आपके सुप्रीम के साथ होता है, तो दुनिया की कोई पावर आपको रोक नहीं सकती दुनिया की किसी भी चीज़ को हासिल करने के लिए, या दुनिया की कोई पावर आपको डरा भी नहीं सकती किसी चीज़ से। बेसिकली एक तरीके से वो आपके मित्र हो जाते हैं, वो आपके भाई हो जाते हैं, या जिस भी रूप में आप उनको मानते हो वो आपके लिए वो हो जाते हैं। तो आपका उनके साथ जो सरेंडर वाला मोड होता है, उस जगह पर वो ऐसे हो जाते हैं कि तुम्हें जो करना है अपनी लाइफ में तुम करते रहो, बाकी सारी चीज़ें मुझे संभालने दो। जब ये कनेक्शन मेरा जगन्नाथ जी के साथ बना हुआ है और जब वो रेडी है कि मैं अपनी लाइफ में जो चाहे वो करूँ, बाकी सब वो संभालने के लिए रेडी है, तो इस जगह पर मैं ये सोचूं कि अगर मेरा कर्मा सही है कि नहीं है, ये चीज़ मेरे लिए ठीक है या नहीं है, ये चीज़ मेरे लिए सही है या गलत है, यहाँ पे मेरा कर्मा सही हो रहा है या ख़राब हो रहा है, या इस तरह के जितने भी रीजंस मेरा माइंड मुझे देता है वाइब्रेशन को रेजिस्टेंस में रखने के लिए, तो इस जगह पर मैं ये कैसे कह सकूँगा कि मैं जगन्नाथ जी पे बहुत ज़्यादा बिलीव करता हूँ। अगर मैं अपनी लाइफ में इतने सारे रीजंस दे रहा हूँ उस चीज़ के ना होने के, तो मेरा बिलीफ कैसे हुआ फिर उन पर? लेकिन जब बिलीफ है उन पर तो रीज़न क्या बात का हुआ कि जब मेरा बिलीफ ही है उन पर तो सारी चीज़ें तो उन्होंने हैंडल करनी है। जिन्होंने पूरी दुनिया बना दी वो मेरी लाइफ नहीं सुधार सकते क्या, या मेरी लाइफ का ध्यान नहीं रख सकते, या पूरी दुनिया चला सकते हैं मुझे नहीं चला सकते? ऐसा नहीं होता। तो इसके लिए मैं ये चीज़ मानता हूँ कि जब अब्राहम मेरे लाइफ में आई तो ऐसा मैं बोलूँगा कि भगवान ही मेरे लाइफ में आए, अब्राहम के रूप में आए, क्योंकि मेरे माइंड में कन्फ्यूजन ही इतना था। और क्योंकि मैं सभी धर्मों का हमेशा से आदर करता आया हूँ, तो मेरा धर्म सही, तुम्हारा धर्म गलत या किसी और का धर्म गलत, ये मैं नहीं कर सकता मेरी लाइफ में। मुझे सब सही लगते हैं, लेकिन बस उस वक्त मेरा माइंड डाइवर्ट इतना ज़्यादा हुआ था कि मैं नहीं समझ पा रहा था इन चीज़ों को, जो अब्राहम के आने से क्लियर हुआ, जो बाद में आगे जाके और क्लैरिटी में बदला जब मैं जगन्नाथ जी से जुड़ा। तो आज की डेट में अगर आप देखो तो लास्ट की जो दो वीडियोस मैंने बनाई थी, एक थी जो नॉनवेज के ऊपर, एक थी जो कर्मा के ऊपर, मैंने कॉन्फिडेंटली उन टॉपिक्स पे बात की, इररिस्पेक्टिव इस बात के कि मुझे क्या उसके बारे में सुनने को मिलेगा सामने से, क्योंकि इस बात को मैं समझ गया था कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता दुनिया क्या सोचती है, मुझे इस बात को शेयर करना है जिस तरीके से मैं बिलीव करता हूँ तो मैं करूँगा। और जब जगन्नाथ जी है संभालने के लिए तो कोई टेंशन नहीं है, बाकी उसमें से भी निकल जाएंगे अगर कुछ होता भी है तो। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बिलीव्स मेरे हो गए। दुनिया का कोई भी पावरफुल इंसान आकर के मुझे ये कह दे कि कर्मा एग्जिस्ट करता है, तो मैं बोलूँगा विद ड्यू रिस्पेक्ट सर, आप इस बात पे बिलीव करो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मेरे लिए ये चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती और ना ही कभी करेगी। इसलिए यहाँ पर देखोगे तो मुझे किसी पर्सन के कर्मा पे बिलीव करने पे प्रॉब्लम नहीं है, मुझे जस्ट मेरा इतना स्ट्रॉन्ग बिलीफ है कि ये चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती, सिर्फ जगन्नाथ जी एग्जिस्ट करते हैं या सिर्फ वाइब्रेशन एग्जिस्ट करती है। क्योंकि अगर भगवान की मीनिंग को डिफाइन किया जाए तो आप उसको एक एनर्जी के रूप में डिफाइन कर सकते हो, एक ऐसी एनर्जी जिसको कोई बना नहीं सकता, कोई बर्बाद नहीं कर सकता, जिसके जैसा कोई नहीं हो सकता, उससे सब हो सकते हैं, उसके जैसा कोई नहीं हो सकता। और वो निराकार है, निडर है और उनके मन में सिर्फ और सिर्फ प्यार है। उनको आप बाहर ढूंढने जाओगे कभी ज़िंदगी में आपको मिलेंगे नहीं, उनको अपने अंदर ही आप ढूंढ सकते हो। और ये चीज़ मैं नहीं कहता बल्कि सभी रिलीजन्स कहते हैं। और सबसे पहले इस चीज़ के बारे में मैंने जाना था गुरु नानक देव जी से, जब मैंने उनकी बायोग्राफी को पढ़ा था। वहाँ पे हमारा जो शब्द होता है पंजाबी में, जहाँ पर हम गाते हैं एक ओंकार सतनाम करके, तो आप कभी इस शब्द को इंग्लिश में आप ट्रांसलेट करके देखिएगा या फिर आप इसके मीनिंग के साथ बेसिकली जाइएगा कि आप टाइप कीजिएगा एक ओंकार सतनाम विथ English मीनिंग और hindi मीनिंग, जैसे आप कंफर्टेबल हो उसमें आप इसको जब आप पूरा पढ़ोगे तब आप इस बारे में जान पाओगे कि गॉड एक्चुअल में क्या है और कैसे उनके जैसा कोई नहीं हो सकता। और सभी रिलीजन्स में आपको डिफरेंट डिफरेंट तरीके से या डिफरेंट डिफरेंट नाम से वो मिलेंगे, लेकिन बात हमेशा एक ऐसी सुप्रीम एनर्जी की हो रही होगी और उनका मीनिंग ये होगा कि वो हमेशा से थे, हमेशा से हैं और हमेशा रहेंगे। और फिर इस चीज़ के बारे में भी अब्राहम ने क्लैरिटी दी थी कि दुनिया जो है वो वैरायटी पे चलती है, दुनिया जो है वो फ्रीडम पे चलती है। जब भगवान ने इस दुनिया को बनाया तो भगवान को भी पता था कि जैसे दुनिया में सभी लोग हैं तो सभी लोग कभी भी एक जैसे नहीं होंगे। हर किसी के पास फ्रीडम होनी चाहिए, हर किसी के पास चॉइस होनी चाहिए और यही वैरायटी है इस दुनिया की। इसीलिए कहते हैं कि भगवान एक है, उनके नाम अनेक है। आप जिस रूप में मानो उस रूप में वो आपको मिलते हैं। इसीलिए चाहे हमारा रिलीजन जो भी हो, चाहे हम जिस भी भगवान में माने, हम जुड़ते उस सुप्रीम एनर्जी के साथ ही है। और आप इन बातों को इतना डीप तभी समझ पाते हो जब आप खुद से इन चीज़ों को पढ़ना स्टार्ट करते हो। जैसे अगर आपको पढ़ना है ना, जैसे मुझे कुछ लोग कहते हैं कि आप भगवत गीता के बारे में काफ़ी बात करते हैं अपनी वीडियोस में, आप कभी उनके बारे में यानी गीता में भी आप वीडियोस बनाइए, तो मैं वो कभी नहीं बनाऊंगा, क्योंकि अगर मैं भगवत गीता पे वीडियो बनाऊंगा या फिर बाइबल पे वीडियो बनाऊंगा तो कहीं ना कहीं मेरा बिलीफ भी उस जगह से झलकेगा, जैसे इस वीडियो में से निकला। और जब आप भगवत गीता या किसी भी हॉली बुक को पढ़ते हो तो वहाँ पे दो लोगों के बीच की ये बात है, एक आप हो जो आप उसको पढ़ रहे हो, दूसरा आपके भगवान है जिन पे आप बिलीव करके उस हॉली बुक को पढ़ रहे हो। तो आप दोनों के बीच में किसी तीसरे का कोई काम नहीं होना चाहिए। और यही देखोगे, यही मैंने मेरी लाइफ में कभी आने नहीं दिया। जो भी मुझे पढ़ना था, चाहे गुरु नानक देव जी के बारे में पढ़ना था मैंने खुद पढ़ा, जीसस क्राइस्ट के बारे में जानना था मैंने बाइबल खुद पढ़ी, कृष्ण जी के बारे में जानना था भगवत गीता मैंने खुद पढ़ी, और उस वक्त कुरान मेरे लिए अवेलेबल नहीं थी, मैं नहीं तो वो भी पढ़ता। लेकिन क्लैरिटी लाइफ में इतनी मिल गई कि मैं ना पढ़ते हुए भी उस चीज़ को समझ गया। और एट the end ये कंक्लूजन में निकला कि हाँ, सभी सच है और सभी का आदर होना चाहिए। बेसिकली मेडिटेशन जब मैं करता गया करता गया तो ये चीज़ें वैसे ही आ गई। ये स्टार्ट तभी हो गई थी जब गुरु नानक देव जी के बारे में पहली बार मैंने पढ़ा था। तो अगर आपको कभी मौका मिले गुरु नानक देव जी के बारे में पढ़ने का या जानने का, तो ज़रूर आप उनके बारे में रीड कीजिएगा, आपकी लाइफ में बहुत पॉजिटिव चेंजेस आएंगे। और वाइब्रेशन को भी कभी भी अपनी स्पिरिचुअलिटी से अलग करके मत देखो कि ये कोई बाहर से आई हुई चीज़ है या ये कोई फॉरेनर की आई हुई चीज़ है। ये हमेशा हर किसी के लिए ही है। अगर आप इसको रिलीजियस पर्सपेक्टिव से अपने समझने की कोशिश करोगे, आप बेटर समझ पाओगे इसको। लेकिन फिलहाल वो एक जर्नी है और उस जर्नी पे चलने के लिए आपको अपनी वाइब्रेशन पे वर्क करना होता है, जिसके लिए आप मेडिटेशन करते हो या इस जगह पे वाइब्रेशन को रेज करने के लिए एप्रिसिएशन का प्रोसेस बहुत बेहतर होता है, जिस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई है। अगर आपने एप्रिसिएशन की वीडियो नहीं देखी तो ये वाली वीडियो पे आप क्लिक करके उस वीडियो को देख लीजिएगा। और इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।